मक्का के तेजी से बढ़ते घरेलू बाजार भाव के बारे में विभिन्न उद्योग समूहों द्वारा गंभीर चिंता व्यक्त की जा रही है। इसी कड़ी में All India Starch Manufacturers Association ने केंद्र सरकार से इस समस्या को जल्द ही दूर करने का अनुरोध किया है। विदेश व्यापार महानिदेशक एवं वाणिज्य मंत्रालय में एडिशनल सेक्रेटरी को भेजे एक पत्र में एसोसिएशन ने सरकार से मक्का पर आयात शुल्क को घटाकर शून्य प्रतिशत नियत करने का अनुरोध किया है। एसोसिएशन के पत्र में कहा गया है कि भारत में स्टार्च उद्योग के दायरे में करीब 45 निर्माण इकाइयां सम्मिलित हैं, जिसमें संयुक्त रूप से लगभग 70 लाख टन की वार्षिक खपत होती है। साथ ही देखा जाए तो स्टार्च उद्योग खाद्य उत्पाद, फार्मास्यूटिकल्स, पशु आहार, कागज तथा रसायन निर्माण उद्योग कच्चे माल की सप्लाई की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। प्रतिवर्ष भारत का स्टार्च उद्योग दुनिया के 125 से अधिक देशों को लगभग 8 लाख टन तैयार उत्पादों का निर्यात कर रहा है, जिससे अच्छी मात्रा में बहुमूल्य विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है। पिछले साल से स्टार्च निर्माण उद्योग को लगातार विभिन्न कारणों से भारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। एक तरफ कच्चे माल का दाम बढ़कर काफी ऊपर पहुंच गया है और दूसरे, इस उद्योग के अंतिम तैयार माल के साथ ही उत्पादों की कीमतों में गिरावट आ रही है। स्टार्च उत्पादन के लिए मक्का एक प्रमुख प्राथमिक कच्चा माल है, मगर पिछले एक साल के अंदर राष्ट्रीय स्तर पर इसका भाव करीब 25 प्रतिशत बढ़ा है। वर्ष 2023 में मक्का के प्रमुख उत्पादक राज्यों में सूखा पड़ने तथा एथेनॉल निर्माण में बड़े पैमाने पर उपयोग होने के कारण इस महत्वपूर्ण मोटे अनाज के दाम में जोरदार बढ़ोतरी हुई है। सरकार ने वर्ष 2025 से 26 तक पेट्रोल में 20 प्रतिशत एथेनॉल के मिश्रण का लक्ष्य रखा है, जिससे मक्का की मांग एवं खपत तेजी से बढ़ रही है। हालांकि हाल ही में सरकार ने टैरिफ रेट कोटा के तहत 5 लाख टन गैर जीएम मक्का के आयात की अनुमति दी है, लेकिन विशाल घरेलू मांग को देखते हुए यह मात्रा पर्याप्त नहीं है। आपको बता दें कि सरकारी एजेंसी नेफेड के माध्यम से इस मक्के का आयात होगा, जिस पर 15 प्रतिशत का सीमा शुल्क लगेगा। वैश्विक स्तर पर केवल यूक्रेन में ही गैर जीएम मक्का का भरपूर निर्यात योग्य स्टॉक रहता है, लेकिन अभी वहां इसकी सप्लाई का ऑफ सीजन चल रहा है। मक्का पर फिलहाल 50 प्रतिशत का आयात शुल्क लागू है, जिसे तत्काल वापस किए जाने की जरूरत है। Bureau report, Market Times TV.